वित्त व तकनीक पर प्रतिबद्धता की मांग करगा भारत नई दिल्ली। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन ढांचागत सम्मेलन यूएनएफसीसीसी के सीओपी के 27वें संस्करण की बैठक आगामी सोमवार से मिस्र के शर्म अल शेख में आयोजित हो रही है। इस बैठक में भारत जलवायु परिवर्तन के मद्देनजर भारत जलवायु वित्त और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के संबंध में कार्रवाई के लिए विकसित देशों पर जोर देगा। केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्री भूपेंद्र यादव ने बताया कि भारत इस बात पर भी जोर देगा कि वह उन कुछ देशों में से एक है जिसने पेरिस में निर्धारित 2015 के जलवायु लक्ष्यों को पूरा किया है तथा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लाइफ आंदोलन के माध्यम से जलवायु न्याय और टिकाऊ जीवन शैली पर जोर दिया गया है। यादव ने कहा, सीओपी 27 को जलवायु वित्त, प्रौद्योगिकी हस्तांतरण और क्षमता निर्माण के मामले में कार्रवाई के लिए सीओपी होना चाहिए। यह हमारा समग्र दृष्टिकोण है। भारत इस बारे में स्पष्टता चाहेगा कि जलवायु वित्त के रूप में क्या कहा जा रहा। जलवायु परिवर्तन सम्मेलन सोमवार से मिस्र में होने वाले सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करेंगे भूपेंद्र यादव है, चाहे वो अनुदान हो या ऋण या सब्सिडी, सार्वजनिक और निजी वित्त अलग होना चाहिए। इन मुद्दों को मजबूती से उठाया जाएगा। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक और सौ से अधिक राष्ट्राध्यक्षों के सम्मेलन में भाग लेने की उम्मीद है, जिसका 6 से 18 नवंबर के बीच मिस्र के शर्म अल शेख में आयोजन किया जा रहा है। अभी यह स्पष्ट नहीं हो सका है कि प्रधानमंत्री मोदी इस सम्मेलन में भाग लेंगे या नहीं। उम्मीद की जा रही है कि इस साल के सम्मेलन में विकसित देश विकासशील देशों को अपनी जलवायु योजनाओं को और तेज करने पर जोर दे सकते हैं। विकासशील देश जलवायु परिवर्तन और उससे संबंधित आपदाओं से निपटने के लिए आवश्यक वित्त और प्रौद्योगिकी पर प्रतिबद्धता चाहेंगे। एक अधिकारी ने कहा, यहाँ तक कि कुछ विकसित देश भी विकासशील देशों में जलवायु कार्रवाई के लिए प्रति वर्ष 100 अरब अमेरिकी डॉलर के मुद्दे को मजबूती से उठाने में भारत का साथ देंगे। यादव ने कहा कि विकसित देशों को न केवल पहले के जलवायु वित्त वादों को पूरा करना चाहिए, बल्कि नया सामूहिक मात्रात्मक जलवायु वित्त लक्ष्य भी निर्धारित करना चाहिए। मंत्रालय की सचिव ने कहा कि भारत वित्त संबंधी मुद्दे पर अधिक स्पष्टता पर जोर देगा। उन्होंने कहा कि जलवायु परिवर्तन को लेकर संवेदनशील लोगों के जीवन और आजीविका के लिए वित्त बहुत महत्वपूर्ण है। भारत नवीकरणीय ऊर्जा सहित अन्य क्षेत्रों में प्रौद्योगिकी विकास में सहयोग पर भी बल देगा। यादव ने जोर दिया कि भारत उन कुछ देशों में से एक है जिन्होंने 2015 में पेरिस में तय किए गए जलवायु लक्ष्यों को पूरा किया है।